Hello guys, again back with not a good news. कोशिश करता हूँ कि अच्छी अच्छी न्यूज़ आप तक लेके आऊँ, बट क्या करूँ, अभी फ़िलहाल थोड़ा क्रेडिट कार्ड इंडस्ट्री में उथल पुथल चल रहा है, जिसकी वजह से ऐसे न्यूज़ आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। आई होप ये जो चेंजेस हैं ये परमानेंट नहीं है, अच्छी न्यूज़ देखने के लिए हमें फ्यूचर में मिलेगी। फ़िलहाल SBI credit cards ने अपने सारे क्रेडिट कार्ड्स पे डिवैल्यूएशन अनाउंस कर दिया है, चाहे एंट्री लेवल क्रेडिट कार्ड है या फिर सुपर प्रीमियम है। फर्स्ट अप्रैल 2024 से ये चेंजेस एप्लीकेबल होंगे। प्लस American Express का जो mrcc credit card है काफ़ी अच्छा वैल्यू बैक देता है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ऐसे निकल के आ रहे हैं कि उस पर भी American Express डिवैल्यूएशन अनाउंस करने जा रहा है। तो क्या है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Without further delay let's get into the details. सबसे पहले बात करते हैं SBI credit cards की। टाइम टू टाइम मैं आपको बताता रहा हूँ कि इनके क्रेडिट कार्ड्स के साथ क्या हो रहा है। अभी कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि जब आप SBI credit card से रेंट पेमेंट करेंगे तो उस पर आपको 199 का एक फ़ी देना होगा, प्लस टैक्सेस लगेंगे। बट अब इतना ही नहीं, अब जो आप अपने क्रेडिट कार्ड से रेंट पेमेंट करेंगे, चाहे वो आपका S B I simply click है, सिंपली सेव है, एंड इवन अगर आपके पास एस बी आई ऑरम है जो सुपर प्रीमियम क्रेडिट कार्ड है एस बी आई बैंक का, तो सारे के सारे क्रेडिट कार्ड जो लिस्ट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं सब इसमें इंक्लूडेड है। इस पे फर्स्ट अप्रैल 2024 से जब आप अपने इन क्रेडिट कार्ड से कोई रेंट पेमेंट करेंगे तो उस पर आपको ये फ़ी तो देना ही पड़ेगा, बट जो अब तक आपको इस पर रिवॉर्ड पॉइंट्स या फिर कैशबैक मिल जाता था इन क्रेडिट कार्ड्स पे अब नहीं मिलेगा। यानी कि इन क्रेडिट कार्ड से रेंट पेमेंट करना अब बहुत ही ज़्यादा आपको भारी पड़ने वाला है, क्योंकि आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा और अपनी जेब से आपको एक सौ निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी का चार्ज भी देना पड़ेगा। तो ये सारे के सारे चेंजेस फर्स्ट अप्रैल 2024 से एप्लीकेबल होंगे। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि जब ये ऐसे रेस्ट्रिक्शंस लगे जा रहे हैं तो अब एक अच्छा क्रेडिट कार्ड कौन सा रहेगा जिससे आप रेंट पेमेंट कर सके और ऐसे चार्जेस ना देने पड़े और उस पर आपको कुछ बचत भी हो जाए। तो स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक का एक स्मार्ट क्रेडिट कार्ड है जो आपको आपके रेंट पेमेंट पे भी कैशबैक देता है, क्योंकि ये आपको टू परसेंट का कैशबैक देता है आपके ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस पे। तो जब आप इस कार्ड से रेंट पेमेंट करेंगे तो इस पर आपको टू परसेंट का कैशबैक मिलेगा। मैक्सिमम आप हर महीने सिर्फ एक हज़ार रुपये तक कैशबैक टू परसेंट वाली कैटेगरी में सेव कर सकते हैं, या तो उससे आप रेंट पेमेंट कीजिए या फिर कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कीजिए, तो उस पर आपको ये कैशबैक मिल जाता है। तो इस क्रेडिट कार्ड का भी फ़िलहाल अप्रूवल भी ठीक ठाक आ रहा है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड चेंज आने वाला है, अभी इसको ऑफिशियली American Express ने अनाउंस नहीं किया है, बट ये अभी कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग ये स्क्रीनशॉट्स शेयर्स हो रहे हैं। बट American Express की एक ख़ास बात है कि जब ये ऐसे कोई डिवैल्यूएशन अनाउंस करते हैं तो आपको टाइम देते हैं कि उससे पहले आप अपने जो पॉइंट्स हैं उनको रिडीम कर सकते हैं, तो मतलब आपको जो फुल वैल्यू बैक होगा वो मिलेगा। अब चेंजेस क्या आए हैं कि फ़िलहाल तो इन्होंने दो नए ब्रांड्स को ऐड कर दिया है 24 कैरेट एंड 18 कैरेट का जो गोल्ड कलेक्शन होता है, जैसा कि आपको पता ही होगा कि MRCC credit card से जो रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न करते हैं तो उनको रिडीम करने के लिए आपको ये एक स्पेशल कैटेगरी मिलती है गोल्ड कलेक्शन वाली 24 कैरेट एंड 18 कैरेट। तो यहाँ पे आपको अच्छा खासा वैल्यू बैक मिल जाता है। फिलहाल इस लिस्ट में दो नए और ब्रांड्स को ऐड किया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें Tata Cliq and Reliance Digital दो नए ब्रांड्स ऐड किए गए हैं और जो इनके सबसे सुपर बेनिफिशियल जो कलेक्शन में अवेलेबल वाउचर्स थे, जिसमें कि शॉपर स्टॉप आता है, मिंत्रा आता है, अमेज़ोन आता है, फ्लिपकार्ट आता है एंड तनिष्क आता है। इन सभी ब्रांड्स पे अभी तक जो आपको वैल्यू बैक मिल रहा था उसमें एक हज़ार रुपये तक की कटौती होगी। जहां पहले आपको 24 कैरेट गोल्ड कलेक्शन में ट्वेंटी फोर थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू शॉपर स्टॉप पे ग्यारह हज़ार रुपये मिलती थी, अब वो दस हज़ार मिलेगी। तनिष्क वाउचर की वैल्यू दस हज़ार मिलती थी, अब वो नौ हज़ार मिलेगी। अमेज़ोन वाउचर की वैल्यू नौ हज़ार मिलती थी, अब वो आठ हज़ार मिलेगी। फ्लिपकार्ट वाउचर की वैल्यू भी नौ हज़ार मिलती थी, अब वो भी आठ हज़ार मिलेगी। बाकी जो 24 कैरेट में नया ये ब्रांड ऐड हुआ है टाटा क्लिक, इस पे आपको 24,000 रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू नाइन थाउजेंड रुपीज़ के वाउचर के बराबर मिलेगी। एंड 18,000 कैरेट जो कैरेट गोल्ड कलेक्शन कैटेगरी है, इसमें आपको शॉपर स्टॉप का वाउचर मिल जाता था अट्ठारह हज़ार एम आर पॉइंट्स रिडीम करने पे आठ हज़ार रुपये का, अब वो सिर्फ सात हज़ार रुपये का मिलेगा। मिंत्रा का वाउचर मिलता था आपको आठ हज़ार का, वो सात का मिलेगा। अमेज़ोन का वाउचर मिलता था सात हज़ार का, अब वो सिर्फ छः हज़ार रुपये का मिलेगा। फ्लिपकार्ट का वाउचर मिलता था आपको सात हज़ार रुपये का, वो सिर्फ छः हज़ार रुपये का मिलेगा। एंड जो रिलायंस डिजिटल का वाउचर है वो आपको छः हज़ार का मिलेगा। एंड न्यूली एडेड जो टाटा क्लिक है ये आपको सात हज़ार रुपये की वैल्यू का वाउचर मिलेगा 18,000 रिवॉर्ड पॉइंट्स रिडीम करने के बाद। As I said earlier, American Express ने अभी इसको ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया है, but there are some media report social media पे वायरल हो रहा है एंड और भी जगहों पे इसके बारे में डिस्कशन हो रहा है। तो मोस्ट प्रोबेबल चांसेस हैं कि ये जब पॉपअप हुआ है so it is under testing, तो जल्दी ही हमें ये devaluation American Express MRCC credit card पे देखने के लिए मिल सकता है। तो आपके पास टाइम है, अगर आपके पास रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं और उनको आप अपनी पसंदीदा कैटेगरी पे इन कलेक्शंस में रिडीम करना चाहते हैं तो उससे पहले कर लीजिएगा ताकि आपको अच्छा वैल्यू बैक मिल सके। बाकी अगर फ्यूचर के लिए देखा जाए तो ये डिवैल्यूएशन अच्छा नहीं है, क्योंकि रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू इन जो स्पेशल कैटेगरीज वाले ब्रांड्स हैं इन पे गिर गई है एंड इसी वजह से American Express मेरा फेवरेट क्रेडिट कार्ड है। थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट मुझे हुआ है इस चीज़ का। फिलहाल मैं इसके वर्चुअल कार्ड से अभी तक सारे ट्रांजैक्शंस कर रहा हूँ, इस कार्ड को टेस्ट कर रहा हूँ। जल्दी ही इस कार्ड का जो अनपैकिंग वीडियो है वो भी मैं चैनल पे लेके आऊँगा with full my personal experience. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा देखते रहना चाहते हैं, डू सब्सक्राइब आवर चैनल. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.